कि जब आप सारे लोग हाथ में भगवी पता का लेकर खड़े थे तो मेरी नजर के सामने वो नजारा घूम गया जब हल्दी घाटी की मैदान में चेतक पर सवार होकर महाराणा प्रताप सिहजी वहाँ पर पूरी शान के साथ खड़े थे और उनके पीछे पूरा रचपुता हमारे सारे क्षत्रिय योध्धा इसी प्रकार से भगवा धोज लेकर लड़ने के लिए तैयार थे और देश धरम की लड़ाई लड़ने के लिए सारे के सारे आतूर थे तेज चित्राज माझा समोर तुम्हें पुना एक दाज जागरूत केला अले मुनों या भगवया करत मि तुमसे मना पासना अभार मानतो पड़ या ठिकानी इतका मोठा हाज जनसमुदाए पहले अन्दाच आमचा क्षत्रिय समाज इतक्या मोठा संखेन या ठिकानी उपस्तित जाला आनि तसही या देशाचा इतिहासा मडे आमचा क्षत्रिय समाजाचा जे योगदाना है ते कोणी नाकारू शकत नाए ते कोणी विश्रू शकत नाए जेमा जेमा या देशावर आक्रमन जाला देव देश आनि धर्म वाचवने करता हाचा क्षत्रिय समाज मैदाना तुतरला आनि आपले जिवाची बाजी लाउन प्रसंगी त्या ठिकानी आपला देह गेला तरित चालेल पन भगवयाची शान जाणार नाए अशा प्रकारे लड़ना रा हामचा समाजा है